इस वीडियो में जो हम हीरो I S L का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Hyderabad F C versus Jamshedpur F C के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। रात में सेवन थर्टी पी एम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें हैदराबाद एफसी और जमशेदपुर एफसी की, तो जब हीरो I S L का ना ये सीजन स्टार्ट हुआ था तो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि ये दोनों टीम्स फिलहाल इस पोजीशन तक की लीग स्टेज एंड होने वाली है, टॉप टू में हो और ये दोनों टीम्स टाइटल फेवरेट्स भी हो। लेकिन इन दोनों टीम्स ने बहुत बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया है। फिलहाल जब सीजन स्टार्ट होने वाला था सबने एक्सपेक्ट किया था या तो एटीके मोहन बगान या मुंबई सिटी एफसी, ये दो दो टीम्स है, इनमें से कोई टाइटल जीतेगा। लेकिन यहाँ पे ना जमशेदपुर और हैदराबाद ने सभी को चौंका दिया अपने परफॉर्मेंस से। फिलहाल नंबर वन पोजीशन में हैदराबाद और वन ऑफ the favourite है टाइटल जीतने के लिए। अट्ठारह में दस विक्ट्रीज हैं, पांच ड्रॉज हैं, तीन लॉसेज हैं। सबसे ज़्यादा लीग में इकतालीस गोल मारे हैं, सिर्फ उन्नीस गोल कंसीड किया और पैंतीस इनके पॉइंट है। और ये टीम ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है प्लेऑफ्स के लिए। तो बहुत बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस हैदराबाद का रहा है और जमशेदपुर का भी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रहा है। ये इनके जस्ट नीचे नंबर टू पोजीशन में है और इनसे एक मैच कम खेला है। सत्रह में दस विक्ट्रीज हैं, चार ड्रॉस, तीन लॉसेस हैं, थर्टी थ्री अच्छे गोल मारे हैं, ट्वेंटी गोल कंसीड किए और थर्टी फोर इनके पॉइंट है। जमशेदपुर भी ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर चुकी है, बट इनके लिए एक चीज़ है ना, अगले तीन में एक मैच भी जीतते ही क्वालिफाई हो जाएगी। या ये ये चाहेंगे कि जो केरला ब्लास्टर है ये अपने अगले दो में कोई एक मैच हार जाए तब भी जमशेदपुर क्वालिफाई हो जाएगी। फिलहाल इन पांच टीम्स में Kerala Blaster, Mumbai City F C, A T K Mohun Bagan, Jamshedpur और हैदराबाद, इन पांच में कोई चार क्वालिफाई करेगी और एक बाहर होगा। तो देखा जाए टक्कर है, इन पांच में कोई चार यहाँ पे जाएगी। फिलहाल ये मैच इंपॉर्टेंट दोनों ही क्लब्स के लिए होगा, तो यहाँ पे दोनों ही क्लब से मैच जीतना चाहेंगे। अगर मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाऊं, बहुत बहुत अच्छी है दोनों ही क्लब्स की। लास्ट तीनों मैचेस अपने हैदराबाद जीती है, two one Bengaluru, three two F C Goa, two one Kerala Blaster. तीन अच्छी टीम को इन्होंने हराया है, जबकि जमशेदपुर भी अपने तीनों ही मैचेस जीती है, three two Mumbai City F C, four one Chennaiyin F C और three two North East United F C. तो दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है। इन इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच एक मैच ऑलरेडी हो चुका है जो कि वन वन ड्रॉ में फिनिश रहा था और दोनों टीम्स के बेस्ट प्लेयर ग्रेग स्टीवर्ट और बार्ट अगबेचे ने अपनी अपनी टीम के लिए स्कोर किया था। फिलहाल इस मैच में ना अगर आप ऑन ऑन पेपर देखें तो इनको सेपरेट कर पाना मुश्किल है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर किसी एक टीम को बैक करना होगा मैं हैदराबाद को करूंगा। उसका मैं सबसे बड़ा रीजन बता देता हूँ। जमशेदपुर एफसी का जो बेस्ट प्लेयर है ना इस सीजन का, Greg Stewart, more than fifty percent goals में उसी बंदे का कंट्रीब्यूशन रहता है, वो इस मैच में सस्पेंडेड है और स्टीवर्ट के ना होने से ये टीम अटैकिंग वाइज थोड़ी वीक जरूर हो गई है। इसके अलावा भी कुछ आगे वैसे मैं बताऊंगा, दो तीन मेन प्लेयर्स जमशेदपुर के अनअवेलेबल है, जबकि Hyderabad almost full full fit side है। इस वजह से मेरे अकॉर्डिंग अगर किसी एक टीम को बैक करना होगा मैं हैदराबाद एफसी को करूंगा। तो मैं स्मॉल लीग में अभी के लिए हैदराबाद को ही फेवर करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। हाँ, अगर स्टीवर्ट फिट होते या और प्लेयर जिनके बारे में मैं बताऊंगा आगे, जैसे हार्टली है, एक दो प्लेयर और हैं, वो सब फिट होते तो पूरी तगड़ी फाइट होती, लेकिन यहाँ पे स्टीवर्ट है नहीं, थोड़ी वीक लग रही है मुझे हैदराबाद आज के मैच के लिए, तो इस वजह से मैं स्मॉल लीग में फेवर करूंगा। सॉरी, मैं जमशेदपुर थोड़ी वीक लग रही है आज के मैच के लिए, इस वजह से मैं स्मॉल लीग में फेवर करूंगा हैदराबाद एफसी को। बट जो मैं ग्रैंड लीग टीम पोस्ट करूंगा उसमें कुछ कॉम्बिनेशन हैदराबाद, कुछ जमशेदपुर और कुछ ड्रॉज वाले कॉम्बिनेशन ले जाऊंगा। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज कहना चाहूंगा, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। तो पहले बात करते हैं हैदराबाद की, जो मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट्स होंगे। तो ये फेवरेट्स हो तो मैं इनके थोड़े ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में, यानी कि सिक्स या सेवन प्लेयर में इनके पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा फोर या ज़्यादा से ज़्यादा फाइव प्लेयर्स। तो हैदराबाद के लिए शौविक चक्रवर्ती इस मैच में सस्पेंडेड है, तो इनकी इलेवन देखते हैं। लक्ष्मीकांत कटीमनी इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे आशीष राय, सना सिंह, हुआनन और आकाश मिश्रा। फिलहाल अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं हैदराबाद को करूंगा। मुझे तो इस मैच में इनकी क्लीन शीट का भी अच्छा चांस लग रहा है, क्योंकि अगर आप जमशेदपुर में स्टीवर्ट निकाल देना तो बहुत से प्लेयर्स ऐसे हैं जो कंसिस्टेंट नहीं है। स्टीवर्ट बहुत बहुत कंसिस्टेंट प्लेयर थे, उनके होते हुए लगता था कि जमशेदपुर लगभग हर मैच में गोल या असिस्ट कहीं ना कहीं से निकाल लेगी, लेकिन आज ग्रेग स्टीवर्ट ही नहीं है, तो मुझे हैदराबाद की क्लीन शीट का बहुत अच्छा चांस यहाँ पे लग रहा है। ऑल्दो मैं श्योर तो नहीं हूँ बट आ सकती है, तो अभी के लिए मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करने वाला हूँ। फिलहाल मैं चारों को यहाँ पे पिक करने वाला हूँ हैदराबाद एफसी से। फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन चार में मिनिमम तीन तो आप श्योरली पिक कीजिए। अगर आपको लग रहा है क्लीन शीट नहीं भी आएगी तब भी इनके डिफेंडर फैंटेसी वाइज अच्छे पॉइंट देते हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में अगर आपको तीन चूज करने हैं, मेरी टॉप टू चॉइस आकाश मिश्रा और आशीष राय रहेंगे। दोनों बहुत बहुत अटैकिंग फुल बैक्स है, बहुत अच्छा इनका सीजन जा रहा है, डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं, कभी भी असिस्ट वगैरह दे सकते हैं, गोल्स भी कर सकते हैं रैंडम राइट बैक और लेफ्ट बैक पोजीशन से। तो ये मेरी टॉप टू चॉइस है। अगर आपको तीन चूज करने हैं, सना सिंह हुआनान में अपना कॉल ले लेना। थर्ड प्लेयर में थोड़ा ट्रिकी है पिक कर पाना, क्योंकि ये दोनों हेडर्स में अच्छे है, डिफेंसिव वाइज ठीक ठाक है, तो यहाँ पे अपना कॉल लेना। फिलहाल मैं अभी के लिए इन चारों को पिक कर रहा हूँ। हितेश शर्मा आप इग्नोर कर सकते हैं, कुछ ज्यादा खास किया नहीं। शौविक चक्रवर्ती सस्पेंडेड है इस मैच में, स्टार्ट इसलिए मिलेगा। जाओ विक्टर मस्ट पिक रहेंगे। ऑकबेचे के बाद मेरे अकॉर्डिंग इस टीम के one of the best the best player कह लीजिए। ऑकबेचे के बाद बहुत बहुत इंप्रेसिव प्लेयर हैं, विदाउट गोल असिस्ट बहुत पॉइंट्स देते हैं। इसके अलावा ये ओपन प्ले से भी बहुत गोल्स मारते हैं, पांच गोल एक असिस्ट कर चुके हैं। और दूसरी बात, अभी तक एक पेनल्टी हुई है हैदराबाद की, उस टाइम में ऑकबेचे भी फील्ड में थे लेकिन पेनल्टी ली थी विक्टर ने, तो इस समय ये पता चलता है पेनल्टी टेकर भी है, तो जाओ विक्टर मस्ट पिक रहेंगे। दूसरे मस्ट पिक प्लेयर ऑकबेचे रहेंगे, बताने की जरूरत है नहीं। हीरो I S L के अभी इस सीजन के सबसे ज्यादा गोल्स मारने वाले प्लेयर है, गोल्डन बूट की रेस के टॉप कंटेंडर है, सत्रह मैच खेले, सत्रह गोल मार चुके हैं, एक असिस्ट है, रेड हॉट फॉर्म में।
एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन भी रहेंगे इस मैच में। तो ओगबेचे मस्ट पिक है, विक्टर मस्ट पिक है, थर्ड मस्ट पिक प्लेयर है जोल कियानीस या हावियर सिवेरियो। कियानीस या सिवेरियो में कोई एक खेलेगा, फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, जो भी खेलेगा वो मस्ट पिक रहेगा। तीन गोल तीन असिस्ट कियानीस कर चुके हैं, छह गोल एक असिस्ट सिवेरियो कर चुके हैं। पिछले मैच में भी एक दो बार गोल मारने की क्लोज आए थे, तो कियानीस हो गए या सिवेरियो हो गए, जो भी खेलेगा वो मेरा थर्ड प्लेयर रहेगा फॉरवर्ड सेक्शन में alongside Bart Ogbeche and Joao Victor. तो ये तीनों मेरे मस्ट पिक रहेंगे। अब दो प्लेयर है ना, एक है रोहित दानू, बहुत बहुत अच्छा प्लेयर है, बट प्रॉब्लम क्या है ना, ये बंदा आपको फॉरवर्ड सेक्शन में मिलेगा, वहां पे हमारे पास और भी ऑप्शंस मिल रहे हैं, लेकिन रिसेंट कुछ मैचेस से दानू बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो ये ग्रैंड लीग की बड़ी पंट पिक होगा, स्मॉल लीग में सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि अगर गोल असिस्ट नहीं आता मे भी शायद उतने पॉइंट ना दे और सब्सिट्यूट भी हो जाए, इस वजह से अभी के लिए ग्रैंड लीग की पिक हो जाएगा दानू। एक प्लेयर पे पॉइंट लिया जा सकता है, वो है निखिल पुजारी। अब जो हैदराबाद के इंडियन प्लेयर्स हैं ना, बहुत अच्छा कर रहे हैं, जो उनके मैनेजर हैं, ये इसी बात के लिए जाने जाते हैं कि ये इंडियन प्लेयर को क्या से क्या बना देते हैं। लिस्टन कोलासो का आप एग्जाम्पल ले लीजिए, लास्ट सीजन वो हैदराबाद में ही थे, आज देखिए कितने बड़े प्लेयर बन गए एटीके मोहन बगान में। ऐसी और जो ये इनके वाइड प्लेयर्स होते हैं बहुत क्रॉसेस वगैरह भी देते हैं ऑगबेचे के या और कोई अटैकर के लिए बहुत बॉल्स भी बनाते हैं। तो अभी के लिए पॉइंट लेना है निखिल पुजारी पे ले सकते हैं, रिसेंटली अच्छा कर रहे हैं, पिछले मैच में असिस्ट वगैरह भी किया है, बट मे भी अगर गोल असिस्ट नहीं आया शायद ये भी उतने ज़्यादा पॉइंट ना दे। तो अगर आपको पॉइंट लेना है आप किसी एक सेंटर बैक को हटा के वानान सना सिंह में आप निखिल पुजारी जैसे प्लेयर पे पॉइंट ले सकते हैं। तो ये Hyderabad FC की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मैं प्लेयर्स ले आ रहा हूँ, ओगबेचे हो गए, कियानीस हो गए, विक्टर हो गए, आशीष राय, आकाश मिश्रा। बाकी अभी के लिए तो मैं दोनों पिक कर रहा हूँ, अगर आपको दोनों में कोई एक पिक करना है यहाँ पे आप अपना कॉल ले लेना। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं हीरो I S L के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब साला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं जमशेदपुर एफसी की, तो पीटर हार्टली, कोमल ठटाल, बोरिस और ये जितेंद्र सिंह जीतू इस मैच में डाउटफुल होने वाले हैं। सबसे बड़ा लॉस तो यह है ग्रेग स्टीवर्ट इस मैच में सस्पेंडेड है। कितना बड़ा लॉस है आप देखिए, ग्यारह गोल आठ assist, top scorer top assist getter Greg Stewart इस मैच में बाहर है। और दूसरा हार्टली इनके मेन डिफेंडर भी बाहर है, यानी कि ये टीम मतलब हार्टली चांस तो है थोड़ा बहुत कि स्टार्ट कर सकते हैं अगर फिट हो गए, लेकिन स्टीवर्ट का तो सस्पेंडेड है, बिल्कुल ही खेलने का चांस ही नहीं है। तो देखा जाए मेन अटैकर और मेन डिफेंडर इनका नहीं है, मिडफील्ड में भी कुछ प्लेयर शॉर्ट हैं, इस वजह से मैं कह रहा था जमशेदपुर उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इस मैच के लिए मुझे नहीं लग रही है। तो फिलहाल इनकी इलेवन देखते हैं। रहनेश टीपी इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि मैं अज्यूम कर रहा हूँ हैदराबाद ज़्यादा अटैक करेगी तो अच्छे सेव्स कर सकते हैं। चार इनके डिफेंडर हैं, ललदियाना रेंडलाई, नरेंद्र गहलोत, एली साबिया और रिकी लालम मावा। फिलहाल मैं एक भी डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इनके डिफेंस में प्लेयर तो ठीक ठाक है बट इतना कंसिस्टेंट कोई भी नहीं है। पीटर हार्टली थे, वो अगर स्टार्ट करे वो मेरी नंबर वन चॉइस हो जाएंगे, अगर वो नहीं करते तो अभी के लिए मैं एक भी चूज नहीं कर रहा हूँ। स्टिल अगर आपको लगता है जमशेदपुर क्लीन शीट रख सकती है, डिफेंडर अच्छा करेंगे, मे बी साबिया हेडर्स में अच्छे हैं, इनके साथ जाया जा सकता है। रिकी और रेंथलाई में किसी एक के साथ जा, जा सकता है। ये दोनों ठीक ठाक डिफेंसिव वाइज और अटैकिंग वाइज अच्छे हैं। तो यहाँ पे इन दोनों में बस ये पता लगाना पाना मुश्किल है कि कौन सा वाला ज़्यादा पॉइंट देगा कौन सा कम देगा। फिलहाल मैं एक भी चूज नहीं कर रहा हूँ। मिडफील्ड में जो रहमान नाम के प्लेयर है, इस बंदे ने लास्ट मैच में ना दो असिस्ट दिए थे, मुबशिर रहमान इनका नाम है। ऑल्दो उतना कंसिस्टेंट भी नहीं है बट पिछले मैच में दो असिस्ट दिए हैं, कंट्रीब्यूशन मतलब कॉन्फिडेंस हाई होगा और ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क भी करता है। तो अभी के लिए मैं रहमान के साथ जा रहा हूँ। प्रणय हल्दर अगर आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, मे भी एक ऑप्शन हो सकते हैं, अभी के लिए पिक नहीं कर रहा हूँ। ऋत्विक कुमार दास लास्ट कुछ मैचेस से इनको स्टार्ट मिला और कॉन्फिडेंस दिखा है, अच्छा खेल रहे हैं, क्रॉसेस वगैरह भी अच्छे दे रहे हैं, एक गोल भी मारा था इन्होंने लास्ट टू लास्ट मैच में, मतलब दो गोल मारे थे दो बैक टू बैक मैचेस में और ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क भी किया था। अभी के लिए मिडफील्ड में ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, तो मैं यहाँ पे ऋत्विक कुमार दास के साथ भी जा रहा हूँ। लैन डोंगल पिछले मैच में गोल आया, सही बात है, अच्छा प्लेयर है, बट अगर गोल असिस्ट नहीं आया उतने पॉइंट नहीं देगा। दूसरा फॉरवर्ड सेक्शन में भी लिस्टेड है, तो अभी के लिए लैन डोंगल को मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अब स्टीवर्ट नहीं है तो गोल स्कोरिंग की जिम्मेदारी इन दोनों प्लेयर्स पे होगी, चीमा चुकू और जॉर्डन मरे पे। जॉर्डन मरे पिछले मैच में गोल आया, चीमा चुकू जब से यहाँ जमशेदपुर है अच्छा कर रहे हैं, तीन चार गोल्स भी मार चुके हैं, बट अगर चीमा चुकू का गोल असिस्ट नहीं आया मे भी उतने पॉइंट नहीं देंगे। और Jordan Murray without goal assist थोड़े बहुत पॉइंट तो देते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इनके जो मैनेजर है वो बोल रहे हैं अभी पूरे फिट नहीं है, अगर खेलेंगे भी तो मे भी हो सकता है जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाए या हो सकता है स्टार्ट ही ना करे, एज अ सब्स्टिट्यूट ही बेंच से फीचर करे। तो फिलहाल अगर अभी के लिए किसी के साथ जाऊंगा मैं चीमा चुकू के साथ जाऊंगा, because ये फुल नाइन्टी मिनट खेल सकते हैं, लेकिन आप चाहे जॉर्डन मरे को भी पिक कर सकते हैं। अब जो हैदराबाद को फेवर नहीं कर रहा है, जमशेदपुर को फेवर कर रहा है, जिसको लग रहा है उनके ज़्यादा चांसेस है, मे भी आप दोनों को पिक कर सकते हैं। स्टीवर्ट है नहीं तो हाई चांसेस है पेनल्टी भी इन दोनों में कोई एक लेगा, मे भी हो सकता है चीमा चुकू पेनल्टी टेकर भी हो, फिलहाल जॉर्डन मरे भी ले सकते हैं। तो ये जमशेदपुर एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी और ये इनके सीएन के स्टेट हैं हीरो आईएसएल के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है मैं एक टू वन या एक two nil Hyderabad F C victory के साथ जा रहा हूँ। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने रहनेश टीपी लिए हैं जो कि जमशेदपुर एफसी के हैं, चार डिफेंडर मैंने यहाँ हैदराबाद के लिए हैं और एक इनके मिडफील्डर है विक्टर ऑगबेचे मैंने लिया और कियानिस लिया, कियानिस के प्लेस में सिवेरियो खेलेंगे, मैं उनको भी कर लूँगा। मैंने चीमा चुकू लिया है फॉरवर्ड में, आप इनके प्लेस में ले सकते हैं जॉर्डन मरे, ऋत्विक दास और मुबशीर रहमान मैंने पिक कर लिए। फिलहाल मैं हैदराबाद फेवर कर रहा हूँ तो वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन विक्टर कियानीज रहेंगे या कियानीज या सिवेरियो जो भी खेला। अगर आप एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं, टू वन टाइप की स्कोर लाइन के लिए जा रहे हैं, मे बी आप चीमा चुकू या मरे कोई वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। डिफेंस में आकाश मिश्रा, आशीष राय भी डिसेंट चॉइस है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद आठ ग्रैंड लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram चैनल में, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।